नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं क्रिकेट लाइव और मैं हूं अंकुर तिवारी। दोस्तों, बात करते हैं कल के मैच की। कल थी पच्चीस तारीख और कल था दिल्ली बनाम चेन्नई सुपर किंग का मैच, delhi capitals और चेन्नई सुपर किंग। तो दोस्तों, इस मैच के बारे में आइए बात करते हैं कौन जीता। दिल्ली के गेंदबाजों द्वारा शानदार प्रदर्शन के दम पर चेन्नई को 44 रनों से मात देने में कामयाब हुई अय्यर एंड कंपनी। रबाड़ा सो रहा शानदार, फीके पड़े चेन्नई के धुआंधार। इन दो अंकों के साथ दिल्ली ने अंक तालिका पर पहला स्थान भी हासिल कर लिया। एक सौ छिहत्तर रनों के पीछा कर रही चेन्नई की शुरुआत सही नहीं रही। टीम ने महज 44 रनों पर अपने तीन बड़े विकेट गंवा दिए और एक बार फिर से पावर प्ले का फायदा नहीं उठा पाई। सुरेश रैना तो हैं, लेकिन मध्य क्रम में अंबाती रायडू की कमी एक बार फिर से खली। हालांकि एक छोर से फॉफ डुप्लेसिस 43 रन कुछ रंग जरूर दिखाया, लेकिन दिल्ली के गेंदबाजों द्वारा सधी हुई गेंदबाजी के कारण रन रेट काफी ऊपर जाता रहा। मध्य क्रम में धोनी के साथ साथ कोई भी बल्लेबाज इस गेंदबाजी लाइनअप के सामने बिखर गया। दूसरी ओर दिल्ली के लिए रबाडा ने तीन, नोकिया ने दो और अक्षर पटेल ने एक विकेट हासिल की, जो जीत का सूत्र बनी। दिल्ली के कप्तान ने जिस तरह से अपने गेंदबाजियों का पावर ओवर बचा कर रखा वो काबिल तारीफ था और इसी ने काम किया। तो दोस्तों, दिल्ली ने जो है चेन्नई सुपर किंग को हरा दिया। मैं आपको बताना चाहूंगा कि delhi capitals ने 175 रन बनाए थे तीन विकेट के नुकसान पर और जवाब में चेन्नई सुपर किंग 131 पर सात विकेट गंवा करके ही बीस ओवरों में बिखर गई। delhi capitals 44 रनों से जीत हासिल की। दोस्तों, हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स के माध्यम से बता सकते हैं। दोस्तों, कैसा लगा आज का मुकाबला? अब हमें दीजिए इजाजत। कल फिर होगी आपसे मुलाकात हैदराबाद और कोलकाता के बीच होने वाले मुकाबले के साथ, जो अबू धाबी के मैदान पर खेला जाना है। तब तक के लिए रखिए अपना ख्याल। नमस्कार, मैं हूं अंकुर अमेठी उत्तर प्रदेश से और आप देख रहे थे क्रिकेट लाइव। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिएगा और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। फिर मिलते हैं कल नई सूचना के साथ। जय हिंद, जय भारत।